हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में Redemption of Public Debt को डिस्कस करेंगे कि Public Debt को रिडीम करने के कितने मेथड्स हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि Redemption of Public Debt होता क्या है। रिडेम्पशन का मतलब होता है रीपेमेंट ऑफ लोन, मतलब जो भी लोन आपने लिया है, जो भी डेप्ट लिया है, उसको पे ऑफ करने को ही हम क्या बोलते हैं, रिडेम्पशन करना। अब Public Debt क्या होता है वो ऑलरेडी हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया हुआ है। तो Public Debt मतलब जब गवर्नमेंट ने जो बोरो किया हुआ है, चाहे वो इंटरनल सोर्स से चाहे एक्सटर्नल सोर्स से चाहे जैसे भी, गवर्नमेंट ने जो बोरो किया है उसको जब वो रीपे करते हैं तो हम कहते हैं redemption of public debt. So method of repaying the debt is called redemption of public debt. जिस भी तरीके से जो भी लोन गवर्नमेंट ने लिया है उसको रीपे किया जाता है, उसी को हम कहते हैं repayment of public debt. So basically redemption क्या होता है कि जो, अ, डेप्ट का बर्डन है कि मतलब इतना बोरोइंग है, इतना उधार है, उससे बचने का एक तरीका, क्योंकि जब आप पे ऑफ कर देंगे तो आपके ऊपर बर्डन ही नहीं रह जाएगा। तो अब क्वेश्चन उठता है कि इसको रिडीम करने का क्या-क्या मेथड है, मतलब किस तरीके से हम Public Debt को पे ऑफ कर सकते हैं, राइट। अब हम मतलब गवर्नमेंट, तो यहाँ पे मेथड कितने बताए गए हैं, यहाँ पे आपके सेवन मेथड्स हैं, जिसमें क्या-क्या है, sinking fund, capital levy, terminable annuities, surplus balance of payment, debt repudiation, refunding, conversion. ये सेवन मेथड्स हैं जिनके बेसिस पे हम Public Debt को रिडीम करते हैं। तो हम एक-एक मेथड्स को अच्छे से यहाँ पे क्लियर करते जाएँगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Sinking Fund मेथड को। तो Sinking Fund मेथड क्या कहता है, ये एक्चुअली क्या होता है, इस मेथड में गवर्नमेंट क्या करती है, एक सेपरेट फंड इस्टेब्लिश करती है, मतलब कुछ पैस-, कुछ पैसों को इकट्ठा किया जा रहा है, एक फंड क्रिएट किया जा रहा है और उसी फंड का नाम क्या दिया गया, Sinking Fund. क्लियर है। अब देखिए सिंकिंग मतलब थोड़ा-थोड़ा करके आप फंड क्रिएट कर रहे हो। तो जब गवर्नमेंट अगर वो Public Debt को रिडीम करना चाहती है Sinking Fund मेथड को अडॉप्ट करके, तो उसमें वो क्या करने वाली है, उसमें सबसे पहले वो एक फंड क्रिएट करेगी जिसका नाम क्या होगा, Sinking Fund. और इस फंड में होगा क्या, इस फंड में गवर्नमेंट क्या करती है, जो भी रेवेन्यू होती है गवर्नमेंट को, मतलब पब्लिक रेवेन्यू जिसे आप कहते हैं, उस रेवेन्यू से वो हर साल थोड़ा-थोड़ा पैसा क्या करेगी, इकट्ठा करती जाएगी, थोड़ा-थोड़ा पैसा इस फंड में डालती जाएगी। Sinking Fund अकाउंट जो रहेगा उसी पै-, अकाउंट में वो पैसा डालती जाएँगी और इतना इस तरह उतने सालों तक डाला जाएगा जिससे कि जो भी आपका डेप्ट है उसकी जो मैच्योरिटी टाइम आए उस टाइम तक उस डेप्ट को पे करने के लिए जितना भी पैसा चाहिए वो उतना पैसा उस अकाउंट में इकट्ठा हो जाए। क्लियर है। So it mean sinking fund method में गवर्नमेंट एक फंड क्रिएट करेगी, उस फंड में वो अपने रेवेन्यू से हर साल थोड़ा-थोड़ा पैसा करके इकट्ठा करेगी और वो पैसा इतना इकट्ठा होना चाहिए कि जिससे जब उस डेप्ट की मैच्योरिटी का टाइम पीरियड आए तो वो पे ऑफ करने के लिए सफिशिएंट हो। क्लियर है। ये सबसे बेस्ट और सिस्टमैटिक मेथड कहा जाता है रिडेम्पशन का, क्योंकि आप थोड़ा-थोड़ा पैसा इकट्ठा करते हैं और पैसा इकट्ठा करके आप जब पेमेंट करने की डेट आई तो आपने उसको पूरा पे कर दिया, उसे कहते हैं Sinking Fund, थोड़ा-थोड़ा करके। तो ये जो मेथड है पहली बार इंग्लैंड में वॉलपोल के थ्रू इंट्रोड्यूस किया गया था।
अब ये जो Sinking Fund में कंट्रीब्यूशन होता है, मतलब ये जो Sinking Fund अकाउंट बनाया जाता है गवर्नमेंट के थ्रू डेप्ट को पे करने के लिए, तो उसमें जो कंट्रीब्यूशन किया जा रहा है, मतलब हर साल रेवेन्यू से पैसे इकट्ठा करके उसमें डालने हैं उस अकाउंट में, तो वहाँ पे उसको करने के तीन मेथड्स होते हैं, मतलब तीन तरीके से गवर्नमेंट कर सकती है। अब ये डिपेंड करता है कि कंट्री की गवर्नमेंट ने क्या अडॉप्ट कर रखा है। तो एक तो हो जाता है कि इंक्रीजिंग एनुअल कंट्रीब्यूशन, मतलब हर साल जैसे इस साल आप थोड़ा पैसा रखें, नेक्स्ट ईयर उससे ज़्यादा पैसा रखेंगे, नेक्स्ट ईयर उससे ज़्यादा पैसा रखेंगे, नेक्स्ट ईयर उससे ज़्यादा पैसा रखेंगे, तो उसे कहते हैं इंक्रीजिंग एनुअल कंट्रीब्यूशन। या फिर आप क्या करिए कांस्टेंट एनुअल कंट्रीब्यूशन, मतलब आप अपने डेप्ट को रीपे करने के लिए एक फिक्स्ड अमाउंट डिसाइड कर लिए, जैसे कि हर साल हम 10 लाख रुपया क्या करेंगे अपने रेवेन्यू से निकाल के, या हम कह रहे हैं 1 करोड़ रुपया अपने रेवेन्यू से निकाल के हम हर साल Sinking Fund अकाउंट में डालेंगे, जिससे कि मैच्योरिटी पे डेप्ट का रिपेमेंट हो सके। तो अब ये वन, वन करोड़ रुपीस जो हमने डिसाइड किया वो फिक्स हो गया, तो वो हम कहते हैं कांस्टेंट एनुअल कंट्रीब्यूशन। और थर्ड होता है डिमिनिश एनुअल कंट्रीब्यूशन, कि पहले साल तो हम ज़्यादा कंट्रीब्यूट कराएंगे, फिर धीरे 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 कर कर कम कंट्रीब्यूट कराएंगे और लास्ट में एकदम निल। तो लास्ट में जब निल होगा तो उतने टाइम पीरियड तक हमारे पास टोटल पैसा इकट्ठा हो चुका रहेगा और उस साल हम पे कर देंगे। तो वो डिमिनिश एनुअल कंट्रीब्यूशन मेथड होता है। तो जो ये Sinking Fund क्रिएट किया जाता है, मतलब जो फंड क्रिएट किया जा रहा है उसको क्रिएट करना एनुअल कंट्रीब्यूशन जो करेगी आपकी गवर्नमेंट, वो इनमें से किसी भी मेथड के थ्रू कर सकती है, राइट। तो एक अच्छा मेथड होता है डेप्ट को रीपे करने का किसी भी गवर्नमेंट के लिए। नेक्स्ट जो मेथड आता है वो है हमारा Capital Levy. देखिए Capital Levy एक्चुअली जो यूज़ किया गया था ना, वो वॉर टाइम में यूज़ किया गया था कि जब वॉर हुआ और उस वक्त फंड की क्राइसिस हुई, तो उसके रिगार्डिंग और जो भी लोन लिया गया था वॉर में, उसको पे ऑफ करने के लिए ये मेथड अडॉप्ट किया गया था। बेसिकली ये मेथड क्या है आपका, इस मेथड में टैक्स लगाया जाएगा, हैवी टैक्स लगाया जाएगा। और किस पे लगाया जाएगा, सबको नहीं देना है, जिसके पास प्रॉपर्टी और वेल्थ ज़्यादा होगी। मतलब एक बार आप पे टैक्स लगाया जाएगा, वंस फॉर ऑल, मतलब सिर्फ एक बार टैक्स लगाया जाएगा और उन पे लगाया जाएगा जिनके पास हैवी कैपिटल एसेट्स होगा या स्टेट होगा, उन पे एक बार टैक्स लगाया जाएगा। तो जैसे ऐसा होता है, आप इस तरह इस चीज़ को समझ सकते हैं कि सपोज करिए कि हमारे कंट्री पे डेप्ट ज़्यादा है और हमें हमारी गवर्नमेंट को डेप्ट रीपे करना है, तो उन्होंने क्या कह दिया कि जिनके पास भी, जिनकी भी प्रॉपर्टी, जिनकी भी कैपिटल एसेट्स है, जिनका भी स्टेट, जिनकी भी प्रॉपर्टी इतनी है, उन पे 30% का या 50% का या 35% का या 40% का टैक्स लगाया जाता है। तो हैवी टैक्स रेट होगा, ये 5-10% का टैक्स रेट नहीं होगा, एक हैवी टैक्स रेट होगा और एक ही बार लगाया जाएगा। तो वो उससे क्या होगा, एक हैवी अमाउंट में आपका अमाउंट कलेक्ट हो जाएगा, उस टैक्स से हैवी कलेक्शन हो जाएगी आपकी, और उसी से आप अपने डेप्ट को रीपे कर देंगे। तो यहाँ पे ये जो आपका Capital Levy होता है वो कैपिटल एसेट्स पे इम्पोज किया जाता है, लेकिन एक मिनिमम लिमिट दी जाएगी कि जिनकी भी प्रॉपर्टी, जिनका भी एसेट्स इतनी लिमिट से ज़्यादा है, उन पे ये टैक्स लगेगा, ठीक है। और वो Progressive स्केल पे होगा, जितना ज़्यादा आपका होता जाएगा टैक्स रेट का, टैक्स रेट जो होगा उतना ही ज़्यादा हो जाएगा। और समटाइम्स गवर्नमेंट एक फिक्स कर देती है कि जितनी प्रॉपर्टी, जिनकी भी प्रॉपर्टी इतने करोड़ से एक्सीड कर रही है, उनको इतना परसेंट का टैक्स रेट देना है।
अब ये जो टैक्स देना सिर्फ एक बार देना है, क्यों देना है? क्योंकि इसके, इस, इस आने वाले पैसे से गवर्नमेंट क्या करेगी, अपने डेप्ट को रीपे करेगी। ठीक है, ये जो मेथड होता है डॉल्टन ने इसको स्ट्रांगली रिकमेंड किया था कि इसके थ्रू सोसाइटी पे बहुत कम, मतलब जो रियल बर्डन है सोसाइटी पे वो बहुत कम पड़ता है और डेप्ट का डेप्ट रिपे हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये पूरी सोसाइटी पे नहीं पड़ता है, जो हायर इनकम के ग्रुप लोग हैं जिनके पास ज़्यादा प्रॉपर्टी है, ज़्यादा पैसे हैं, सिर्फ उनको पे करना पड़ेगा, तो एटलीस्ट रियल बर्डन होता है इस पे, तो ये मेथड अडॉप्ट किया जाता है। तो Capital Levy, कैपिटल पे लेवी किया जाए, कैपिटल पे इम्पोज किया जा रहा है, तो जितने भी कैपिटल एसेट्स है उस पर एक बार टैक्स लगाया जाएगा, हैवी टैक्स रेट लगाया जाएगा और पैसा इकट्ठा करके डेप्ट को रीपे किया जाएगा, इसे कहते हैं Capital Levy. नेक्स्ट मेथड आता है क्या, Terminable Annuities. अब देखिए Terminable Annuities क्या होता है, कहीं ना कहीं ये आपको Sinking Fund मेथड से रिजेंबल करेगा, पर दोनों में डिफरेंस है जो कि अभी हम क्लियर कर देते हैं। तो देखिए Terminable Annuities में क्या होता है, ये मेथड में जो डेप्ट को आप रीपे करने वाले हैं, जो डेप्ट रिडीम करेंगे, मतलब गवर्नमेंट जो डेप्ट को रीपे करेगी वो इंस्टॉलमेंट्स में करेगी, है ना। एकदम आप ऐसे समझिए कि जैसे आप बैंक से लोन लेते हैं तो आपकी इंस्टॉलमेंट बन जाती है ना, तो आपके इंस्टॉलमेंट बनने का क्या मतलब हुआ कि आप हर बार अपना इंस्टॉलमेंट पे कर देते हैं और उससे आपका जो लोन है वो भी पे ऑफ हो जाता है, है ना। कि जब मैच्योरिटी डेट आती है उस डेट तक, मतलब जैसे आपने पाँच साल का लोन लिया तो पाँच साल के लिए आपकी इंस्टॉलमेंट फिक्स हो गई और जब फिफ्थ ईयर का लास्ट टाइम आएगा तो आपका पूरा जितना भी लोन था वो पे ऑफ हो चुका रहेगा। उसी को हम यहाँ कह रहे हैं Terminable Annuities मेथड। तो यहाँ पे जो नेशन की गवर्नमेंट होती है वो भी ये मेथड अडॉप्ट करती है और इस मेथड के अंदर वो क्या करेंगे, अपना इंस्टॉलमेंट जो भी डेप्ट है उसको इंस्टॉलमेंट में पे करती हैं। So government pay off the debt in equal annual instalment. जैसे आपकी ईएमआई सेट हो जाती है ना इक्वल ईएमआई, सेम वैसे ही एक ईएमआई सेट हो जाएगी गवर्नमेंट की, जिसको वो बार बार पे करके अपना पूरा का पूरा डेप्ट रीपे कर देंगी। तो इससे क्या होता है, गवर्नमेंट का जो बर्डन है डेप्ट का ना वो धीरे धीरे करके कम होता चला जाता है। और जब मैच्योरिटी आती है, दस साल का लोन था, बीस साल का लोन था, चालीस साल का लोन था, जब भी जब भी वो लास्ट पीरियड आता है ना तब तक उनका पूरा लोन पे ऑफ हो चुका रहता है। तो हर साल थोड़ा थोड़ा करके आप पे करते जाते हैं तो आप पे इकट्ठा बर्डन नहीं पड़ता है। तो इस मेथड के थ्रू अगर गवर्नमेंट अपना लोन Terminable Annuities के थ्रू अडॉप्ट करती है तो वो हर साल थोड़ा थोड़ा पैसा पे करती रहेगी और जब उस लोन की मैच्योरिटी का टाइम पीरियड आता है तब तक सारे जो लोन है, सारा जो लोन का अमाउंट है वो पे ऑफ हो चुका रहता है, राइट। तो इस इस तरह के मेथड में गवर्नमेंट को एक हैवी अमाउंट इकट्ठा करके पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। मान लीजिए आपके आपकी गवर्नमेंट का दस हज़ार करोड़ का लोन है, तो अब अगर उन्होंने Terminable Annuities अडॉप्ट किया तो वो उसको इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट में डिवाइड कर देंगे और थोड़ा थोड़ा करके हर साल पे करते रहेंगे। अब इस केस में उनको ऐसा नहीं है कि दस हज़ार करोड़ जब चालीस साल, मान लीजिए चालीस साल का लोन था, फोर्टियथ ईयर आपका जब आया, आपकी मैच्योरिटी डेट आई, तो अब उनको दस हज़ार करोड़ इकट्ठा करके इकट्ठे देने की जरूरत नहीं है। तो लमसम अमाउंट जो ह्यूज अमाउंट चाहिए है वो उसकी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि आप थोड़ा थोड़ा करके पैसा पे कर रहे होते हैं, राइट। अब ये मेथड बिल्कुल सिमिलर होता है Sinking Fund मेथड से, लेकिन डिफरेंस क्या होता है दोनों के बीच में? देखिए, Sinking Fund कहता है थोड़ा थोड़ा इकट्ठा करिए, तो Sinking Fund में हम थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट करते हैं और अपने ही पास फंड क्रिएट करते हैं। अब जब मैच्योरिटी आई तो हमने पूरा पेमेंट कर दिया। वहीं एनुटीज में आप थोड़ा थोड़ा करके पे ऑफ करते जा रहे हैं, अपने पास फंड क्रिएट नहीं कर रहे हैं, आप पे ऑफ कर रहे हैं। सेम एग्जांपल लेते हैं, अगर दस हज़ार करोड़ का लोन है और हमने Sinking Fund अडॉप्ट किया है, तो Sinking Fund में हम क्या करेंगे, हर साल थोड़ा थोड़ा पैसा अपनी रिवेन्यू से निकालते जाएंगे और 40 साल तक हमारे पास दस हज़ार करोड़ का पैसा इकट्ठा हो जाएगा। तो जब फोर्टियथ ईयर रहेगा ना, उस साल हम दस हज़ार रुपया, दस हज़ार करोड़ रुपया पे करेंगे और हमारा लोन खत्म, वो Sinking Fund हो गया। हमने पेमेंट करना है लमसम एक हैवी अमाउंट एक साथ पेमेंट करना है, लेकिन उस हैवी अमाउंट को इकट्ठा हमने एक साथ नहीं किया, उसका कॉन्ट्रीब्यूशन हमने थोड़ा थोड़ा करके साल भर से ही शुरू कर दिया, हर साल कॉन्ट्रीब्यूट कराया इस अकाउंट में, उसे हम कहते हैं Sinking Fund. वहीं एनुटी क्या कहता है, कोई फंड क्रिएट मत करिए, इकट्ठा करके अपने पास मत रखिए, आप जो थोड़ा थोड़ा करके इकट्ठा करते हैं ना, थोड़ा थोड़ा करके पे करते रहिए, तो आपको एक साथ पे करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो एनुटी में आप थोड़ा थोड़ा करके पे ही करते रहते हैं, जस्ट लाइक ई एम आईज, आपकी ई एम आई जा रही है आपके लोन की। तो इस मेथड के थ्रू क्या हो जाता है, आपका जो डेब्ट का बर्डन है ना, वो धीरे धीरे कम होता चला जाता है। फिर पहले साल आपने कुछ पैसा दे दिया, फिर नेक्स्ट ईयर फिर आपने उतना अमाउंट दे दिया, फिर दे दिया, तो जैसे जैसे साल बीतता जाएगा आपका जो डेब्ट का अमाउंट है वो कम होता चला जाएगा, है ना। लेकिन Sinking Fund में आप पैसा तो इकट्ठा करते रहते हैं, लेकिन डेब्ट आपके सामने उतने का उतना ही रहेगा। तो जी, जो कि जो Public Debt होते हैं, जो गवर्नमेंट के डेब्ट्स होते हैं, वो जीडीपी पे कैलकुलेट किए जाते हैं, जीएनपी वगैरह पे हो जाते हैं। तो वो रेशियो बनता है कि भाई इतना आपकी इनकम है आपकी कंट्री में और इतना तो डेब्ट है, पर कैपिटा डेब्ट कितना है, इस तरह से इसको कैलकुलेट किया जाता है। तो Sinking Fund में वो हमेशा उतना ही रहेगा, क्योंकि पैसा तो इकट्ठा कर रहे हैं पर पे थोड़ी कर रहे हैं, पे तो आप लास्ट में करेंगे ना, तब जाके वो लोन हटेगा। लेकिन अगर एनुटीज अडॉप्ट किया तो पे भी होता चला जा रहा है। तो इसी वजह से क्या होता है, आपका एनुटी बेस्ट हो जाता है comparison to sinking fund method, है ना। नेक्स्ट मेथड हम देखते हैं। नेक्स्ट मेथड है हमारा Surplus Balance of Payment. अब देखिए, Surplus Balance of Payment मतलब बीओपीज। तो ये क्या कहता है कि अगर आपकी जो गवर्नमेंट है अपने एक्सटर्नल डेब्ट को पे करना चाहती है तो उसके लिए वो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को यूज कर सकती है। मतलब जो फॉरेन एक्सचेंज का रिजर्व है उससे वो अपने डेब्ट का पेमेंट कर सकती है। अब फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बनेगा कैसे? तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को एक्युमुलेट करने के लिए जरूरी किस चीज क्या है? जरूरी है कि आपका जो बैलेंस ऑफ पेमेंट हो वो कैसा हो, फेवरेबल हो। अब बैलेंस ऑफ पेमेंट फेवरेबल हो वो कैसे होगा? तो उसके लिए क्या जरूरी होता है कि जो आपकी डेटर कंट्री है ना, वो एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा दे, ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करे और जो इम्पोर्ट्स है उसको कम करे। तो जब एक्सपोर्ट ज़्यादा होगा तो पैसे आपके पास ज़्यादा आएंगे, क्योंकि एक्सपोर्ट आप जब सामान भेजते हो तो आपको पैसे मिलते हैं ना, आप कुछ सेल करते हो तो पैसा आपके पास आता है। तो अगर आप एक्सपोर्ट करेगी आपकी कंट्री तो आपके पास पैसा आएगा।
और इंपोर्ट अगर आप कम कर देंगे तो इंपोर्ट करने का मतलब आप बाहर से खरीद रहे हैं, तो जब आप बाहर से खरीदेंगे तो आपको पे भी करना पड़ेगा। तो जब आप इंपोर्ट को कम करेंगे तो आपको पे करने की जिम्मेदारी कम रहेगी। तो जब एक्सपोर्ट को ज़्यादा किया जाए और इंपोर्ट को कम किया जाएगा तो फेवरेबल आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट क्रिएट होगा, है ना। आपका ट्रेड बैलेंस की जो पोजीशन है वो बढ़ेगी, इंपोर्ट एक्सपोर्ट ज़्यादा इंपोर्ट कम। तो इससे क्या होगा, आपका कहीं ना कहीं एक्सचेंज रिजर्व जो है वो क्रिएट होगा और इसका यूज़ करके आप जो है अपना जो डेप्ट है उसको रीपे कर सकते हैं। Is it clear? इसी मेथड के साथ एक और मेथड कनेक्ट हो जाता है बजट सरप्लस का, जो एक्चुअली, अ, बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक नहीं है, लेकिन हाँ इस मेथड को कई जगह आप कई बुक्स में देखेंगे तो ये मेथड मेंशन रहता है, तो इसीलिए हम इसको भी डिस्कस कर ले रहे हैं। देखिए बजट सरप्लस का क्या मतलब होता है? सरप्लस मतलब होता है कि आपकी जो रिवेन्यू है आप उस रिवेन्यू से कम का खर्चा करते हैं, मतलब इनकम ज़्यादा खर्चे कम, तो हम उसको क्या कहते हैं, सरप्लस का होना। तो जब बजट सरप्लस होता है मतलब रिवेन्यू आपकी ज़्यादा होती हो और खर्चे आप कम करने हो करते हैं तो आपके पास एक्स्ट्रा पैसा बचेगा, तो उस एक्स्ट्रा पैसे से आप क्या कर सकते हैं, गवर्नमेंट अपनी डेप्ट को रिपे कर सकती है। अब सरप्लस आता ही कब है, वही जो पब्लिक रेवेन्यू एक्सीड करेगी किससे, Public Expenditure से। तो ये एक्चुअली तरीका तो ठीक है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। क्यों? क्योंकि जो मॉडर्न गवर्नमेंट होती है वो जनरली कैसा बनाती है, डेफिसिट बजट बनाती है। अगर आप इंडिया का भी बजट देखिए तो आपको हमेशा वो कैसा दिखेगा, डेफिसिट बजट दिखेगा, मतलब एक्सपेंडिचर ज़्यादा है और आपकी रेवेन्यू कम है। क्योंकि अगर आप डेवलपिंग नेशन होते हैं तो आपको डेवलप करना है, डेवलप करने के लिए आपको खर्चे करने पड़ेंगे अपनी इंफ्रा पे, अपनी, अपनी कंट्रीज की वेलबींग पे आपको बहुत सारे खर्चे करने पड़ेंगे। तो जितनी इनकम आई उतने में से ही खर्चा करेंगे तो फिर आप डेवलपमेंट नहीं कर पाएंगे, बल्कि खर्चा आप करिए और उसके लिए पैसे इकट्ठे करिए। तो रिवेन्यू से हुआ हुआ, नहीं हुआ तो फिर लोन लीजिए, दैट इज Public Debt. तो ये आपका इसीलिए बजट सरप्लस का जो मेथड है उतना, अ, यूजफुल नहीं है, क्योंकि डेफिसिट बजट ज़्यादातर बनता है, ना कि आपका सरप्लस बजट बनता है। नेक्स्ट जो है Debt Repudiation. अब जो हम तीन मेथड डिस्कस करने वाले हैं, तो Debt Repudiation, Refunding and Conversion, ये एक्चुअली ना कोई डेप्ट को रीपे करने का मेथड है ही नहीं है, पहली बात तो। लेकिन हाँ, इसको Redemption of Public Debt के मेथड में रखा गया है, पर रियलिटी ये है कि इसके थ्रू आप वाकई में डेप्ट को रीपे नहीं करते हैं। कैसे इसको समझते हैं? Debt Repudiation क्या कहती है? तो देखिए, रेपुडेशन मतलब क्या होता है, डिनाई करना। तो जब गवर्नमेंट कहती है कि वो जो डेप्ट ली है उसको वो रीपे करेगी नहीं, उसको मना कर देती है कि उसको पेमेंट करेगी नहीं, तो उसको हम कहते हैं कि डेप्ट को रेपुडिएट करना, माफ़ी मांग लेना कि भाई हमसे नहीं होगा, हम, हम नहीं देंगे, हम पेमेंट नहीं करेंगे, तो हम उसको कहते हैं Debt Repudiation, कि हम उनकी ये उनकी इच्छा ही नहीं है कि वो उस डेप्ट को रीपे कर पाए, राइट। तो इस केसेस में जो गवर्नमेंट होती है वो अपनी ऑब्लिगेशन ही नहीं मानती है कि उसको लोन को रिपे करना चाहिए। वो जैसे सपोज करिए कि आपकी गवर्नमेंट ने, अब ऐसा केस तो एक्सटर्नल डेप्ट में के केस में आ ही नहीं सकता है, अगर आपकी कंट्री ने दूसरे नेशन से लोन लिया है और वो बोले कि हम Debt Repudiation अडॉप्ट करेंगे, तो कभी हो सकता है क्या कोई दूसरी कंट्री से आप कहिए कि हम डेप्ट वापस नहीं करेंगे, तो ऐसा होगा? कभी नहीं होगा।
Debt Repudiation जनरली कैसे हो सकता है आपके इंटरनल केस में। इंटरनल केस में कि जब आपने लोन अपनी ही कंट्री में ले रखा हो तो आप एक तरीके से ये बात कह सकते हैं कि भाई आप रिकॉग्नाइज नहीं करें कि हमें इस लोन को रिपे भी करना है, तो उसको हम कह सकते हैं Debt Repudiation. पर जनरली इस तरह का, अ, नॉर्मल केसेस में गवर्नमेंट नहीं करती है, क्योंकि अगर ऐसा करेगी तो जो उसकी क्रेडिबिलिटी है ना वो पूरी तरीके से खत्म हो जाती है, कि भरोसा नहीं रहेगा कि अगर इनको हम पैसा आज देंगे तो ये फिर हमारा पे ही नहीं करेंगे, सीधा मना कर देंगे। तो Debt Repudiation कोई मेथड थोड़ी ना हुआ, लेकिन हाँ इसको भी मेथड के फॉर्म में रखा गया है। नेक्स्ट मेथड हमारा जो आता है वो है Refunding का। तो Refunding देखिए, रिफंड करना, कोई चीज़ है उसको वापस से फंड दे रहे हैं आप। तो इस मेथड में होता क्या है कि यहाँ पे नए बॉन्ड्स, नई सिक्योरिटीज को इशू किया जाता है, किस लिए कि जिससे कि जो मैच्योर्ड लोन है, जो हमारे पुराने लोन है, उनको पे ऑफ किया जा सके। क्लियर है? अब इसका मतलब आप ऐसे समझिएगा कि सपोज करिए कि आपको 200 करोड़ का लोन पे करना, मतलब आप एक गवर्नमेंट है, आपको 200 करोड़ का लोन पे करना और आपकी ड्यू डेट आ गई, पेमेंट करने का टाइम पीरियड आ चुका है और आपके पास पैसे नहीं है 200 करोड़ पे करने के लिए। तो आप क्या करेंगे, आप 200 करोड़ को किसी और से ले लेंगे, वो फंड किसी दूसरे से बोरो करेंगे और फिर यहाँ का लोन, क्योंकि इसकी ड्यू डेट आ चुकी है, इसको पे कर देंगे आप। तो ये इसी को हम Refunding करेंगे। तो कैसे करेंगे कि आपने गवर्नमेंट कैसे करेगी कि 200 करोड़ का जो पेमेंट करना है उसके लिए पैसे नहीं है उनके पास और डेट आ चुकी है, तो वो क्या करेंगी, नए बॉन्ड्स और नए सिक्योरिटीज को मार्केट में इशू कर देंगी। अब जैसे ही मार्केट में लॉन्च करेंगी तो पब्लिक क्या करेगी, उसको परचेज करेगी। पब्लिक कहेगी कि इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, गवर्नमेंट बॉन्ड गवर्नमेंट सिक्योरिटीज नहीं आई हैं, हम उसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो पब्लिक उसमें इन्वेस्टमेंट करेगी। जब पब्लिक इन्वेस्टमेंट करेगी तो वो 200 करोड़ की जो सिक्योरिटीज आपने इशू की है अलग-अलग फॉर्म में, वो सारा पैसा इकट्ठा होकर आपके पास आ जाएगा। तो आपको फंड मिल गया। अब ये जो फंड मिल गया उससे आप अपना लोन रिपे कर दीजिए। तो आपने Refunding कराया। अब ये जो सिक्योरिटीज और बॉन्ड इशू किए थे वो अलग मैच्योरिटी पीरियड के होंगे, तब तक आपके पास शायद फंड आ जाएगा। तो इसको हम कहते हैं Refunding, है ना। तो मैच्योर्ड लोन को पे ऑफ करने के लिए जो गवर्नमेंट है नए बॉन्ड्स, नई सिक्योरिटीज को इशू करके नया लोन इशू कर लेती है। बेसिकली अगर बो-, नया बॉन्ड इशू किया गया गवर्नमेंट के थ्रू, तो गवर्नमेंट तो कह रही है कि हमने बॉन्ड इशू किया, एक पेपर उठा के दे दिया, और पब्लिक कह रही है वो इन्वेस्टमेंट करी, तो उसी बो-, उसी पेपर के बदले पब्लिक अपना पैसा उठा के आपको दे दे रही है। तो आपका तो सोर्स ऑफ finance हो गया, आपको तो फंड मिल गया ना, आपको तो लोन मिल गया। अब बाद में जब मैच्योरिटी पीरियड एक साल का है, दो साल का है, दस साल का, जो भी है, उस मैच्योरिटी पीरियड में आप विद इंटरेस्ट उनका पैसा रीपे कर देंगे। तो ये बे-, बेसिकली यही है, Refunding में आप एक मैच्योर्ड लोन को रीपे करने के लिए नया लोन ले लेते हैं, रिफंड कराते हैं। तो यहाँ पे जनरली होता क्या है कि जो शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज हैं उनको रिप्लेस कर दिया जाता है लॉन्ग टर्म सिक्योरिटी, सिक्योरिटीज को इश्यू करके, है ना। कि मतलब आप, अ, जैसे कि एक साल का पेमेंट करना, एक साल के बहुत सारे लोन हो गए और सबको मिला के 200 करोड़ मान लीजिए, एग्जाम्पल के लिए लेते हैं, 200 करोड़ का पेमेंट आपको करना है, ठीक है, जितने भी एक साल के अंदर के लोन थे 200 करोड़ के, उनका पेमेंट आपको करना है। तो आपने क्या कर दिया, 5 साल की नए बॉन्ड एंड सिक्योरिटीज इश्यू कर दिए 200 करोड़ के, और उससे आपने इस एक साल का पेमेंट कर दिया। तो आपने शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज को रिप्लेस कर दिया किससे, लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज में।
तो कहने के लिए तो ये 200 करोड़ जो आपके शॉर्ट टर्म जो एक साल में पे करना था वो तो खत्म हो गए, लेकिन कहीं ना कहीं खत्म कहाँ हुए, आपके पास नए 200 करोड़ के लोन तो आ गए ना, तो इसीलिए ये एग्जैक्टली मेथड नहीं कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे होता क्या है कि जो डेप्ट का रिडेम्पशन है ना, सिर्फ उसको पोस्टपोन किया जा रहा है, मतलब आज जो करना था वो हम आज नहीं कर रहे हैं, हम नया लोन लेके उसको दोबारा करेंगे, तो इसको हम कहते हैं Refunding, है ना। लो, लोन को रिफंड करवा रहे हैं, दूसरे से पैसा लेके आपका लोन पे कर रहे हैं। और तीसरा जो हमारा मेथड आता है कि जो रियल में डेप्ट रिडेम्पशन का मेथड है ही नहीं है, बट स्टिल इसमें इंक्लूडेड किया जाता है, वो है Conversion. तो Conversion में क्या होता है कि जो गवर्नमेंट होती है वो क्या करती है, अपने उन लोन को जिनकी मैच्योरिटी आ चुकी होती है उनको वो चेंज कर देती है नए लोन से, मतलब उनको कन्वर्ट करा लेती है। जो पुराना लोन था उसको कहेगी कि इसको नया कर दीजिए, उसी की जगह पे उसी को रिप्लेस करके नया लोन ले लेती है, है ना। तो अब इसमें होता कैसे है, इस तरह का लोन कैसे आता है, जैसे सपोज करिए कि आपका लोन चल रहा था, कोई लोन था, अब उसको आपको रिपे करना था, ठीक है। तो अब लोन की रिपेमेंट डेट, मैच्योरिटी डेट पाँच साल बाद की है, लेकिन आप दूसरे साल में या तीसरे साल में ही, मतलब मैच्योरिटी से पहले ही आपने क्या सोचा कि ये हमारे लिए दिक्कत आ रही है कि हम इसको पे कर पाएंगे पाँच साल बाद, तो आपने क्या किया, इसी लोन को वापस से रिन्यू करवाया, नया लोन लिया इसके बदले। अब जो आप इसको रिन्यू कराते हैं तो वहाँ पे जनरली होता क्या है कि ये जो ओल्ड लोन होता है उसका इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होता है, तो अब आप नया लोन लेंगे उसी अमाउंट के लिए, लेकिन यहाँ पे उस टाइम पीरियड का इंटरेस्ट रेट चल रहा होगा और मे बी उस टाइम पीरियड का इंटरेस्ट रेट लो हो, तो आपको लो इंटरेस्ट रेट पे आपको नया लोन मिल जाता है। तो बेसिकली लोन खत्म नहीं होता, सिर्फ लोन का Conversion होता है, है ना। तो यहाँ पे डॉल्टन कहते हैं कि डेप्ट Conversion से एक्चुअली डेप्ट का बर्डन रिलैक्स होता है। अब बट ऑब्वियस सी बात है, एक लोन था जिस लोन पे आपको हर बार आपको डेढ़ लाख का आपको इंटरेस्ट देना पड़ा था, ठीक है। आपने बात करी और उसी लोन को रिन्यू कराया। अब रिन्यू इसलिए कराया क्योंकि इस समय जो इंटरेस्ट रेट चल रहा है वो कम चल रहा है और सामने वाली पार्टी आपको समझ रही है, आपकी प्रॉब्लम समझ रही है और उसने रिन्यू कर दिया लोन, तो अब आपका इंटरेस्ट रेट क्या हो गया, कम हो गया, तो इसको हम कहते हैं Conversion. तो बेसिकली ये सारे के सारे मेथड्स हैं जिनके बेसिस पे गवर्नमेंट अपने डेप्ट को रिपे करती है, लेकिन उनमें से ये जो लास्ट के तीन मेथड हैं वो रियल में कोई मेथड नहीं है, एक्चुअली इनसे डेप्ट को रिपे नहीं किया जाता है। सो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best, thank you so much.